नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शिवम भगत के साथ। आज जिस मुद्दे पर हम बात करने जा रहे हैं वो मुद्दा बड़ा ही गंभीर और कहीं ना कहीं आम जनता की जिंदगियों के साथ जुड़ा हुआ। अगर बात करें जम्मू कश्मीर की, जहां पर एक तरफ सरकार और प्रशासन बड़े-बड़े दावे करता है, वहीं दूसरी तरफ आज आम आदमी पार्टी के जेकेयूटी के स्पोक्स पर्सन Jagdeep Singh ने जी ने धज्जियां उड़ाई हैं यहाँ के स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर। आइए जानते हैं क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि लगातार अगर बात करें तो हमारे हॉस्पिटल्स की हालत को लेकर आम जनता आए दिन सोशल मीडिया और मीडिया के माध्यम से अपनी परेशानियों को सामने रखती है, पर समाधान नहीं हो पा रहा। आखिर क्या वजह है? जगदीप जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आपका भी और आपके इस मंच के माध्यम से आपके तमाम दर्शकों का भी।
जी जगदीप जी, आप आज में प्रेस वार्ता की, आज आपने स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर UT Administration को आड़े हाथों लिया, धज्जियां उड़ाई हैं कि आखिर चरमराई हुई स्वास्थ्य व्यवस्था आम जनता तक पहुंचाई जा रही, क्या कहेंगे?
देखिए, ईमानदारी से कहूं तो आज एक आम आदमी का जिसकी आर्थिक स्थिति बेहतर नहीं है, जीवन पूरी तरह से इस गूंगी बहरी और अंधी सरकार के हवाले है।
जी। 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 जी।
जिन लोगों के पास तो आ, पैसे हैं वो निजी अस्पतालों में, बाहर के प्रदेशों में इलाज करवा लेते हैं, लेकिन जो लोग सरकारी अस्पतालों में तैनात डॉक्टरों के हत्थे चढ़ते हैं उनकी जिंदगी का फिर भगवान ही मालिक है।
जी।
मैं सिलसिलेवार ढंग से अगर बात करूं तो बड़े सारे ऐसे मुद्दे हैं जिनके ऊपर इस सरकार का जो विजन है वो इतना जाहिलाना नजर आता है। मतलब साफ-साफ दिखता है कि सरकार में इतना भी कैपेबिलिटी, इतनी भी कुव्वत नहीं है कि जो चीजें दिख रही हैं कि जिनकी वजह से आज दर्जनों जानें, बेशकीमती जानें रोज जाया होती हैं, कोई संज्ञान नहीं।
जी।
तो आ, मैं सबसे पहला जो आपको एक पॉइंट बताना चाहूंगा, कुछ दिन पहले स्किम हॉस्पिटल, आपको पता है कश्मीर का अस्पताल है, पीजीआई की तुलना में उसकी रेटिंग करीब करीब बराबर थी।
जी।
हैरत होती है, एक ही प्रदेश है। जब हमने उसके कारणों पे जाते हैं, हम उस पे गौर करते हैं, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि स्किम के अंदर प्राइवेट डॉक्टर्स की प्रैक्टिस बैन है।
जी।
उसकी वजह से क्या हुआ कि सुबह आठ से लेकर शाम छह सात बजे तक डॉक्टर्स वहां उपलब्ध रहते हैं। दूसरी सबसे बड़ी बात देखिए क्या है कि जब सुबह डॉक्टर राउंड पे जाते हैं, मसलन एचओडी मेडिसिन राउंड पे जाता है, तो एक सिस्टम बनाया गया है वहां पर जो हमने व्यक्तिगत तौर पर देखा।
जी।
वहां पे रेजिडेंट डॉक्टर्स पहले जाके केस हिस्ट्री बनाते हैं, फिर जब एचओडी मेडिसिन जाता है तो उसके साथ आर्थोलॉजिस्ट होता है, आर्थोपेडिशियन सॉरी, नेफ्रोलॉजिस्ट होता है, कार्डियोलॉजिस्ट होता है। अब मसलन एक मरीज जिसकी किडनी में दिक्कत थी, उसके साथ साथ अगर उसका हार्ट इन्वॉल्व हो गया है तो वो डॉक्टर साथ में ही मौजूद है और वहीं पे उसका ट्रीटमेंट जो है वो शुरू हो जाता है। जम्मू मेडिकल कॉलेज की स्थिति ये है कि अगर एक आदमी की सांस फूलती थी, वो मेडिकल कॉलेज गया, पता लगा कि उसकी किडनीज इन्वॉल्व हो गई हैं, तो उस बेचारे को उसके तीमारदार स्ट्रेचर में उठा के सुपर स्पेशलिटी लाते हैं। इलाज के नाम पे दूसरी सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि एक जमाने में मैंने खुद ये स्टोरीज की हुई हैं, जम्मू मेडिकल कॉलेज के अंदर आपको मक्खियों की तरह भिनभिनाते हुए वो एजेंट दिखेंगे जिनकी लैब्स, प्राइवेट लैब्स बाहर हैं। वो क्या करते हैं, मरीजों के वहीं से, मतलब इतने निकम्मे नपुंसक एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं कि उनकी मौजूदगी में बाहर से एक आदमी आके मरीज का सैंपल लेता है, किस मरीज का जो अस्पताल के अंदर भर्ती है, पर बाहर से ही उसको रिपोर्ट ला के दे देता है और उसकी भी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं कि एक घंटे के अंदर जो रिपोर्ट आती है उसकी क्रेडिबिलिटी क्या है। इसके अलावा आज भी जहां तक मुझे जानकारी है, किराए के सामान पर मैडम, किराए के सामान पर जो जम्मू मेडिकल कॉलेज का आर्थो का डिपार्टमेंट है, बाहर से दुकानों से किराए पे सामान मरीज लाता है और फिर उसका ऑपरेशन होता है और बाद में वो सामान वापस कर दिया जाता है। लानत है ऐसी व्यवस्था पर, लानत है मैं कहूंगा। तो ऐसे कितने मुद्दे हैं जिन पर अगर हम बात करें तो हमारी सरकार जो है उसको कतई परवाह नहीं है। आपको याद होगा, जैसे मैंने अभी बात की कि एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में जाते जाते ही मरीज जो है कई मरतबा दम तोड़ देता है। बड़ी देर पहले इन्होंने एक प्रावधान बनाया था कि हम चेस्ट अस्पताल को, चेस्ट हॉस्पिटल को, साइकेट्रिक हॉस्पिटल को, सुपर स्पेशलिटी को और मेडिकल कॉलेज को फ्लाईओवर से जोड़ देंगे, जिस पर गाड़ियां नहीं चलेंगी,
जिन पे सिर्फ मरीजों की बिल्कुल।
स्ट्रेचर्स वगैरह लेके आप उनको लेके जा सकते हो, लेकिन आज तक नहीं हुआ। अब उससे भी बड़ी बात मैं आपको बताऊं, देखिए हमें बुनियादी कारणों को समझना पड़ेगा। आपको पता होगा कुछ महीने पहले हमारी इस प्रदेश सरकार ने कई सौ डॉक्टर्स को निलंबित कर दिया, निष्कासित कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि वो अपनी ड्यूटीज पर बरसों से गए नहीं थे। लेकिन क्या सरकार ने एक बारगी भी सोचा कि ऐसा क्यों है?
जी।
मैं आपको वो बुनियादी कारण आज बताना चाहता हूं। दरअसल हो क्या रहा है इस प्रदेश के अंदर, जो बच्चे नॉर्मल आईक्यू के होते हैं, जो एंट्रेंस क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं एमबीबीएस का, लेकिन उनकी फैमिलीज फाइनेंशियली साउंड होती हैं, तो वो क्या करते हैं, चार ऐसे मुल्क हैं जिसमें रूस है, चीन है, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है।
जी।
यहां से बच्चे एमबीबीएस करके आते हैं। आप अंदाजा लगाइए, पाकिस्तान जैसे देश से बच्चे एमबीबीएस करके आते हैं। अब वहां पे क्या है कि जो 14 मेन सब्जेक्ट्स हैं, उनकी औसत जो परसेंटेज है वो 70 से 75% है, पास परसेंटेज बोल रहा हूं। अब जो बच्चा वहां 7 से 8 सब्जेक्ट में डिस्टिंक्शन लेकर आया, यहाँ पे आके उसको एक टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ता है, which is known as foreign medical graduate examination. वहां पे भी उसको कोचिंग लेनी पड़ती है, क्योंकि कारण क्या है कि बच्चे की प्रैक्टिकली तो पढ़ाई हुई नहीं।
बिल्कुल, प्रैक्टिकल नहीं हो, बिल्कुल।
उसके बाद जब वो बच्चा पब्लिक सर्विस कमीशन में जाता है तो उसके कॉलेज रिकॉर्ड को देखते हुए, यानी कि वो जो उसने डिस्टिंक्शंस ली थी उनके नंबरों को जोड़कर वो बच्चा जो है बड़े आराम से टेस्ट क्वालिफाई कर जाता है और डॉक्टर बन जाता है। उसकी तुलना में जो यहां से बच्चे एंट्रेंस करते हैं उनकी ऑन एन एवरेज 50 से 55% है। 60 से 65% वाला बच्चा जो है वो मेरिटोरियस काइंड ऑफ जो है स्टूडेंट माना जाता है। अब जब वो पब्लिक सर्विस कमीशन में वो डॉक्टर्स जो हैं वो जब ये कर लेते हैं क्वालिफाई, तो इन्हीं डॉक्टर्स की तैनाती जो है वो पेरिफेरीज में होती है। अब जब उन डॉक्टर्स का जो क्लिनिकल एक्यूमेन है वो तो है नहीं, एक्सपीरियंस लाइफ का है नहीं, डॉक्टर्स को जब तक एक, सॉरी, मरीज को जब तक डॉक्टर ऑपरेशन थिएटर पर या क्रिटिकल कंडीशन में ट्रीट नहीं करता तब तक उसको एक्सपीरियंस नहीं आता। उसमें क्या होता है कि एक रेफरल पॉलिसी बन गई। आज आपकी उंगली में छोटा सा कट लगा, आपको उठाएंगे उधमपुर से जम्मू मेडिकल कॉलेज भेज देंगे। आज पत्नीटॉप में एक आदमी बीमार होता है, आप मुझे बताइए, यहाँ तो वो कमांड हॉस्पिटल है रास्ते में, वहां पे प्राइवेट आदमी जा नहीं सकता, तो दूर दूर से पेशेंट्स को उठ के आना पड़ता है जम्मू मेडिकल कॉलेज।
बिल्कुल, जिसकी वजह से काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जगदीप जी, एक बात जरूर हम आपसे जानना चाहेंगे, आपने भी जमीनी स्तर पर जर्नलिज्म की लाइन में कदम रखा, जमीनी स्तर पर जो मुद्दों को सामने लाया, आप भली भांति जानते हैं। आज भी अगर बात करें गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की, एसएमजीएस हॉस्पिटल की, मीडिया को अंदर जाना अलाउ नहीं है। हाँ, पर भली भांति जानते हैं कि जब कभी प्रेस वार्ता करनी होती है तब प्रिंसिपल साहिबा इनविटेशन देती है तो मीडिया को वहां बुलाया जाता है। किस कारणों की वजह से कुछ चीजें, कुछ जगहें वर्जित होती हैं जहां मीडिया को जाना भी नहीं चाहिए। पर सवाल ये है कि आम जनता के मीडिया को क्यों बैन किया गया, एक सवाल। दूसरा सवाल, आए दिन डॉक्टरों से शिकायत रहती है जनता को, ये हम नहीं कह रहे, जनता को। हाल ही में 2 दिन पहले की अगर बात करें, एसएमजीएस हॉस्पिटल में एक रजिस्ट्रार को अटेंडेंट द्वारा काफी पीटा गया और उनका ये कहना था कि उनका एक 11 महीने का बच्चा था जिनकी जान गई। वो कहीं ना कहीं वहां के डॉक्टर्स को, वहां के स्टाफ को इसका जिम्मेदार कहते हैं। पर अगर देखा जाए, उन डॉक्टर्स ने प्रदर्शन किया कि डॉक्टर की ये सारी जिम्मेदारी क्यों बनती जब उन्हें उस तरह की स्वास्थ्य सुविधा या इस तरह का इतना रश होता है कि उतने ही डॉक्टर, यानी मैन पावर कम है, मरीज ज्यादा है, यानी व्यवस्था में कहीं ना कहीं कमी तो है। हम पूरी जिम्मेदारी डॉक्टरों पर भी तो नहीं सौंप सकते ना, ये कहीं ना कहीं विषय। और साथ पर लेबर रूम की अगर बात करें एसएमजीएस हॉस्पिटल की, तो मोस्टली लोगों की शिकायत रहती है वहां का जो स्टाफ है अच्छी तरह से वहां के अटेंडेंट्स या पेशेंट को ट्रीट नहीं करता। तो क्या वजूहात है इसकी?
आपने तीन सवाल पूछे, मैं तीनों पे सिलसिलेवार ढंग से आऊंगा। नितांत शर्मनाक है, मैं ये कहूंगा, जैसे आपने कहा कि मीडिया का वहां पे प्रवेश वर्जित है, वो इसीलिए है क्योंकि इन लोगों की जो जमीनी हकीकत है वो इतनी दकियानूसी ढंग से है, इतनी घटिया है, इतनी लचर है कि अगर मीडिया वहां जाए तो इन लोगों की तो पोल ही दूसरे दिन खुल जाए। अब दिक्कत क्या है, देखिए, कई बार तो इतना अफसोस होता है, आपको मैं बता दूं इसी शालामार अस्पताल, जच्चा बच्चा अस्पताल में कुछ बरस पहले एक पेशेंट थी, महिला, प्रसव का समय था, बाथरूम से बाहर आ रही है और बाथरूमों की हालत तो अगर आप देखें तो भगवान बचाए, तो उसका बच्चा गिर जाता है और वहीं पे दम तोड़ देता है।
प्रवासी, बिल्कुल। बिल्कुल। जी बिल्कुल।
किश्तवाड़ में आज से चार साल पहले इको वार्ड के अंदर एक बच्चे का आधा सर, एक दिन के बच्चे का चूहा खा जाता है।
बिल्कुल।
छह महीने पहले रामबन में दो बच्चियां पैदा होती हैं, बच्ची को मरा हुआ बताकर पेरेंट्स को सौंप दिया जाता है।
बताता है, बिल्कुल, बिल्कुल।
और ये तो उस ऊपर वाले का फजल है, उस ईश्वर की कृपा है कि जब वो बच्ची को दफनाने गए तो लोगों ने ऐतराज कराया और जब उन्होंने बच्ची को दफनाने के बाद निकाला तो बच्ची जिंदा थी।
जी।
अरे, इनको शर्म नहीं आती?
जी।
किस तरीके का सिस्टम यहां बना है? लेबर रूम के अंदर, मैं सीधे शब्दों में बोलूंगा, वहां पर जो तैनात सिस्टर्स है वो थप्पड़ तक रसीद कर देती है महिलाओं को, जो वहां पे पेशेंट्स महिलाएं हैं, प्रसव के लिए आती हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। दरअसल क्या है, हमें समझना पड़ेगा, जब हम सिक्के का एक पहलू देखते हैं दूसरा दिखाई नहीं देता। दिक्कत दोनों तरफों से है।
जी, बिल्कुल।
जैसे मैंने पहले कहा, मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ में ले जाऊंगा। यहाँ पे SRO 83 के तहत जब सुपर स्पेशलिटी अस्पताल बना तो 100 से ज्यादा डॉक्टर्स को इन्होंने अपॉइंट किया।
जी।
अब वो डॉक्टर्स कौन थे?
जी।
जो न्यूली क्वालिफाइड डॉक्टर्स थे।
जी।
100 में से आज की तारीख में 8 से 10 डॉक्टर जो है वो बचे हैं, बाकी के सारे डॉक्टर्स जो हैं वो प्राइवेट अस्पताल में, कोई एम्स में बैठा है, कोई देहरादून चला गया, कोई बेंगलोर चला गया।
जी, जी।
आज मेडिकल कॉलेज के अंदर क्या है, आप देखिए, अगर दिन में 50 से 60 केस मान लीजिए एमएलसी बनता है, मेडिको लीगल केस बनता है, कोई आगजनी का मामला है, कोई स्टैबिंग का मामला है, किसी ने कोई सुसाइड अटेम्प्ट किया है, तो जो डॉक्टर सबसे पहले ट्रीटमेंट करता है उसकी गवाही कोर्ट में बहुत मायने रखती है। लेकिन दिक्कत क्या है कि कोई एचओडी वहां पे सीएमओ नहीं बनता, वो नए डॉक्टर्स, रेजिडेंट डॉक्टर्स को वहां पे बिठा दिया जाता है और पूरे अस्पताल का जिम्मा उनके कंधों पर होता है।
बिल्कुल सर।
ऐसी परिस्थिति में ना तो उन मरीजों को इंसाफ मिल पाता है, ना अस्पताल के अंदर प्रॉपरली ट्रीटमेंट हो पाता है।
हो पाता है, बिल्कुल सर।
तो ऐसी बहुत सारी बातें हैं जिनको जब तक सरकार जो है, ये सरकार का काम है।
तो किस तरह से इस पर लगाम कसी जाएगी? आखिरी सवाल, क्योंकि जब कहीं ना कहीं विजिट होता है एलजी महोदय का या हेल्थ कमिश्नर का होता है, तो कहीं ना कहीं सफेद चादर की तरह अस्पताल को बिल्कुल चमकाया जाता है। कभी ये सरप्राइज विजिट अगर करें ना तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, यानी पूरी तैयारियां की जाती है, जब वो चले जाते हैं फिर वहीं का वहीं।
मैडम, नीयत चाहिए, वो नीयत चाहिए। देखिए, हमें समझना होगा इस बात को, आम आदमी को समझना पड़ेगा। दरअसल हो क्या रहा है, जहां पर आपने ये जो बात रखी कि लोग जो हैं वो जब कोई बड़ा सीनियर अधिकारी आता है तो ड्रामा लीपापोती कर देते हैं। मैं आपको थोड़ा गहराई में ले जाता हूँ। ताज मोहिउद्दीन जब स्वास्थ्य मंत्री था, इस आदमी ने क्या किया, हर अस्पताल के अंदर अपना एक दफ्तर बना दिया। कोई इससे पूछे कि क्या इसके वालिद की वो जायदाद थी, प्रॉपर्टी थी, जिसके ऊपर इसने अस्पताल के अंदर अपना दफ्तर बना लिया। फिर पीओपी मोड़ लेके आ गया। उसके बाद लाल सिंह आता है, लाल सिंह ने संजोग फार्मेसी को उठाकर जम्मू के अंदर ले आया। उसके बाद क्या हुआ, जो तीमारदारों की मैंने पहले बोला चमड़ी बाहर उधेड़ी जाती थी, वो अस्पतालों के अंदर उन्होंने इसका प्रबंध कर दिया।
जी।
फिर आया बाली भगत। आपको याद होगा, एक रात बाली भगत ने जैसे ही उसको मौका मिला, वो स्वास्थ्य मंत्री बना, उसने मेडिकल कॉलेज के अंदर जाके उस ढांचे को गिरा दिया जहां संयोग फार्मेसी ने बनना था। अब वो फार्मेसी वाला परेशान है क्योंकि पहले एक मंत्री से वो निपटा, उसके बाद दूसरा आ गया। अब दूसरे को जब तक वो नहीं अपने हिसाब से कमोडेट करता तो वो कहता मैं करने नहीं दूंगा जी, क्योंकि हमारे मेडिकल कॉलेज में जगह कम है, सीटें कम मिलती हैं। फिर क्या हुआ, उसको जाके कोर्ट की शरण लेनी पड़ी। आज वो संजोग फार्मेसी तमाम अस्पतालों के बाहर अंदर आप देखो बंद हो गई। दिक्कत क्या है,
किस तरह से इन चीजों से बाहर निकला, आम जनता को निकालेगा?
मैं उसी पे आ रहा हूं ना। देखिए, नीयत आम आदमी पार्टी निकालेगी, नीयत चाहिए, नीयत चाहिए। मैं एक सिंपल एग्जांपल बताता हूं आपको। आज आप अगर डॉक्टर्स की प्राइवेट प्रैक्टिस बैन कर दें, तमाम के तमाम अस्पतालों के अंदर सारी सुविधाएं ठीक हो जाती हैं राइट अवे। डॉक्टर का इंटरेस्ट ही नहीं है, उसको पता है कि अगर वो हॉस्पिटल में लगा क्यों है, पहले ये समझिए, इसलिए लगा है कि अस्पताल में एक दिन में 500 मरीज आता है, वो उन 500 में से 300-400 मरीजों को कन्वर्ट करता है अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस में। दूसरी दिक्कत कहां है कि वो जो डॉक्टर है उसको जब आप उसकी प्राइवेट प्रैक्टिस बैन करेंगे, उसमें बड़ी बड़ी चीजें हैं। मैं आपको बताता हूं, एक फास्ट ट्रैक ओपीडी है। मान लीजिए कि आज 500 पेशेंट लाइन में खड़ा है, उसमें से कुछ पेशेंट हैं जो 200 रुपया, मान लीजिए आपने पर्ची का रेट रख दिया, वो पहले दिखा सकता है, 200 रुपया उसने भरा, एक ने 10 रुपये भरे, एक ने 200 भरा, उसको पहले आपने दिखा दिया, तो वो जो 1000 रुपया शाम को जाकर डॉक्टर को दे रहा है वो बच गया, प्लस आपके हॉस्पिटल का रेवेन्यू बढ़ गया। चीजें बहुत सारी हैं जिनको आप कर सकते हैं, लेकिन मैडम बात वहीं खत्म होती है, सवाल नीयत का है।
बिल्कुल सर।
तो ऐसे इसमें और मैं कुछ चीजें जोड़ दूं आज आपको। आपको याद होगा, मैं अपने दौर की बात बताता हूं, दरहाल में 2007-8 में तीन बड़े एक्सीडेंट्स हुए थे, 100 से ज्यादा लाशें मैंने अपनी आंखों से देखी। आज भी क्या है, रामबन सबसे बड़ा एक्सीडेंटल प्रोन जोन है। इन्होंने बोला जी हम सड़क हाईवे के किनारे हेलीपैड बनाएंगे। कहाँ है वो हेलीपैड? इनसे तो वो सड़क ही नहीं बनी, हेलीपैड तो दूर की बात है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि आज समूचे प्रदेश के अंदर स्थिति इतनी विध्वंसक है कि एक तरफ इसी प्रदेश के अंदर एक अस्पताल जबरदस्त तरीके से ट्रीटमेंट कर रहा है, क्योंकि कश्मीरी जो है वो अपने हक हकूकों के लिए बोलना जानते हैं, और जम्मू के लोग वो बेचारे सीधे साधे लोग हैं, उनको जिस तरीके से ये चाहते हैं उस तरीके से चला रहे हैं। तो ऐसे बड़े सारे कारण हैं।
आम आदमी पार्टी ही इस सारी परेशानियों से निकाल सकती है आम
देखिए, मैं एक आपको छोटा सा उदाहरण देता हूं। पिछले दिनों क्या हुआ कि एक एक्सीडेंट होता है जम्मू में, मैं हैरान हुआ जब मैंने सुना जी, वो सिपाही मौके पे आता है, बल्ला बल्ला 2 मिनट में एम्बुलेंस ले आता है, मरीज की, अभी मरीज बेहोश है, जब मरीज को होश आता है तो वो पंजाब के एक टॉप क्लास के हॉस्पिटल में आंखें खोलता अपनी।
हमें बड़ा अच्छा लगा जी, क्या इतनी हमारी पुलिस जो है वो इतनी काबिल तारीफ काम करना शुरू कर दिया। और बाद में पता लगा कि उनकी इन्होंने परसेंटेज तय करके रखी हुई है कि आप हमें अस्पताल में मरीज भेजो, उस मरीज का जिसका बेचारे का यहाँ इलाज फ्री होना था उसको अब लाख रुपए भरना पड़ा। तो ऐसी बड़ी सारी चीजें हैं जिन पे मुझे लगता है मैडम, मैं आखिर में कहना चाहूंगा, हमें समझना होगा, आम जन को समझना होगा। और एक आखिरी बात मैं और कहना चाहता हूं, आज मौका मिला आपके माध्यम से, आपको पता होगा कि मोदी सरकार ने आयुष्मान कार्ड जो है, आयुष्मान योजना को भुनाया, जबरदस्त तरीके से भुनाया, लेकिन क्या सरकार के पास कोई आंकड़े हैं कि अगर आपने एक साल में 10,000 मरीजों का ऑपरेशन किया, कितने बचे? प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने क्या किया, एक गरीब आदमी जिसके आज आयुष्मान कार्ड में 5 लाख रुपया, उसको ऑपरेशन की जरूरत थी या नहीं थी, उसको उससे कोई लेना देना नहीं, ऑपरेशन थिएटर पे लिटाया और ऑपरेशन कर दिया। आज उसके अलावा कई अस्पताल ऐसे हैं जिनकी पेमेंट तक नहीं हुई और आयुष्मान कार्ड में उनको एडमिशन नहीं मिल रहा। तो मैं अंत में यही कहूंगा, बुरी हालत है मैडम, बुरी हालत है।
अस्पतालों के अंदर भी सियासत चल रही है।
आज ईश्वर, वो खुदा, वो अल्लाह ताला, वही अगर हम एक आम आदमी की जान बचाए तो बचाए, इनके सहारे तो मैं आपको बता दूं इन अस्पतालों को, इसीलिए तो आज मेडिकल कॉलेज को लोग बूचड़खाने की उपमा दे रहे हैं। तो इन चीजों पे मुझे लगता है हम लोग जो है एक बड़े लॉन्ग विजन से आए हैं, और मैं आपके माध्यम से न केवल सरकार को चेता रहा हूं बल्कि ये भी बता रहा हूं, जिस दिन आम आदमी पार्टी सत्तासीन हुई, हम हर उस मुद्दे में, आज आप दिल्ली के अस्पतालों को देख सकते हैं।
धन्यवाद। साफ तौर पर जगदीप सिंह जी जो आम आदमी पार्टी के स्पोक्स पर्सन जेकेयूटी के हैं, इन्होंने पोल खोली है हमारी जो स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर, और वाकई कहीं ना कहीं हम कहेंगे सही भी है। कुछ दिन पहले की अगर बात करें, पीछे जाए तो एक वीडियो हमने किया था कि एसएमजीएस हॉस्पिटल में एक पेशेंट जाता है और पेशेंट जब डॉक्टर के पास जाता है, वहां के स्टाफ के पास जाता है, उन्हें एक मेडिसिन रिकमेंड की जाती है और जब वो मेडिसिन बाहर लेकर आते हैं वो कहते हैं नहीं ये वाली मेडिसिन ठीक नहीं है, दूसरी मेडिसिन लिया। जब वो दूसरी लेकर आते हैं जो बाहर आयुष्मान शॉप है वहां उनकी दवाइयों की, वहां से कहते हैं नहीं ये साल्ट ठीक नहीं है, और उसके बाद स्पेशल उसी फाइल के ऊपर एक प्राइवेट केमिस्ट शॉप का नाम दिया जाता है और वो फिलहाल हमने नाम भी वहां मेंशन किया था, दिया जाता है, यानी अंदर भी व्यापार चल रहा है। कहीं ना कहीं आम जनता की जो समस्या हम वो बताएंगे। और जब दवाई 90 रुपए में आती है वो दवाई बाहर 880 रुपए में आ रही है। ये अंतर है केमिस्ट शॉप्स का रिकमेंड करने का बाहर, यानी मैं भी कमीशन सेट की हूं, तभी आम जनता लगातार हमारे अस्पतालों को कोसती, वहां की व्यवस्था को कोसती है। इसी के चलते Jagdeep Singh जी ने आज आड़े हाथों लिया और उन्होंने कहा है कि आम आदमी पार्टी महज एक ऐसी पार्टी है जो आम जनता की इन समस्याओं को निकालने में कहीं ना कहीं उनका सहयोग करेगी। पर सवाल बड़ा यह है कि क्या जनता वाकई चाहती है बदलाव हो? जब तक किसी भी देश, किसी भी राज्य, किसी भी यूटी में स्वास्थ्य व्यवस्थाएं अच्छी नहीं होंगी तो वो सेहत देश या वहां के लोग हेल्दी नहीं होंगे। तो जरूरी है इन चीजों को समझना कि आखिर चल क्या रहा है, किस तरह का निजाम हमारे स्वास्थ्य या हॉस्पिटल्स के अंदर चल रहा है। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।